तारीफ वो होती है जो एक दुश्मन करता है। पहले आप लोग ये वीडियो क्लिप देख लें।
And as we look at some of these players, Virat Kohli, Kane Williamson, Steve Smith, Babar Azam, Joe Root, तो Rohit Sharma, David Warner, and if I have to ask you, एक प्लेयर आप पिक करें इनमें से जिनकी जिन पे आपकी नजर होगी, who would you go for?
Babar Azam.
आए आए इतना सुकून भाई, इसकी तारीफ तो बनती है, कोई भी कर सकता है, ठीक है। लेकिन अभी जो मसला चल रहा है आजकल जो है, मोहम्मद आसिफ ने क्या कहा है, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि मेहरबानी करके जो है आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो, सब्सक्राइब करके जाओ चैनल पे और लाइक भी किया करो यार, मजा आ जाता है फिर, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर देते हैं। BABAR AZAM के बारे में वो भी जरा सा सुन लेते हैं और मोहम्मद आसिफ ने क्या क्या कहा है पाकिस्तानी टीम के लिए, खास करके BABAR AZAM के लिए उसने क्या कहा है वो भी मैं आप लोगों को सुना देता हूं।
और ये मैं आपको बोल रहा हूँ कि पाकिस्तान टीम अपसेट करके दिखाई देगी, ये नहीं है।
अच्छा।
हाँ, नो डाउट एक बंदे के ऊपर एक बंदा इंजर्ड हो गया तो बंदा, हमारे जो बॉलर्स है ना वो एवरेज बॉलर है ऑलमोस्ट सारे।
ठीक, ठीक, अच्छा। ये वो बंदा है जो चरस पी के ग्राउंड में जाता था और इसकी बॉल जो है वो मूवमेंट करती। बिलाशुबा एक बॉलर नहीं था, एक मैजिशियन था। स्पॉट पे गेंद करके उसको अंदर भी ले जाता था और बाहर भी ले जाता था। लेकिन क्या इसको ये शोभा देता है कि वो आजकल की टीम के ऊपर बात करें? क्या इसके पास वो राइट्स है? क्या इसने वो इज्जत कमाई है कि वो दूसरों की इज्जत उछाले? क्या इसके पास वो ताकत है सच में कि वो BABAR AZAM के ऊपर कॉमेंट करे? मतलब आप लोग खुद देख सकते हो यार कि बंदा क्या है। मतलब एक तो ये छोटे छोटे जो यंगस्टर्स है उनके लिए कैसी गालियां बकता है, तो वो क्या सीखेंगे इससे, ठीक है। ये वो बंदा है जिस जो चरस पीता था, ठीक है। अभी ये बात कर रहा है कि पाकिस्तान कप्तान के बारे में, पाकिस्तान के कप्तान BABAR AZAM के बारे में, जिसके बारे में पूरी दुनिया ही बोलती है कि वो नंबर वन है और वो है और वो डिजर्व करता है। अभी आप लोग ये देखिए BABAR AZAM की एज कितनी है अभी, 28 साल। और जब ये 28 साल का था तो ये जेल में चक्की पीसता था, ठीक है। ये फिक्सिंग में पकड़ा गया और BABAR AZAM दुनिया का नंबर वन बैट्समैन है। आज के टाइम पे अगर BABAR AZAM की बात की जाए तो तीनों फॉर्मेट्स के अंदर जो है वो टॉप फाइव रैंकिंग में आते हैं। और ये बंदा जो है बात करता है BABAR AZAM के बारे में, इसकी हिम्मत कैसी हुई BABAR AZAM के बारे में बात करते हुए। मैं खुद चाहता था कि इस बार जो है थोड़ा सा क्रिटिसाइज कर लिया जाए पाकिस्तानी टीम के लिए, लेकिन जब से मैंने इसका बयान देखा ना, तब से मेरे दिल में ये जज्बा पैदा हो गया कि भाई एक फिक्सर जिसने पाकिस्तान को भेज दिया था उस बारे में बात करेगा जो कि अभी पाकिस्तान को आगे ले जा रहा है, वो BABAR AZAM जिसने पूरी दुनिया को हैरान करके रखा है अपनी बैटिंग स्किल से, और ये बोलता है कि मैं उसको मेडन ओवर कर दूंगा। इतनी हिम्मत है इसके अंदर। BABAR AZAM अपनी विकेट के ऊपर जो है इनाम रखते थे, जो मुझे आउट करेगा, जिस तरीके से सचिन तेंदुलकर किया करते थे। सचिन तेंदुलकर जिस तरीके से विकेट के ऊपर सिक्का रखते थे और उसको बोला जाता था अगर तुम आउट नहीं हुए तो ये सिक्का जो है वापस ले जाना, और वो वापस ले जाते थे। वैसे ही BABAR AZAM भी है, BABAR AZAM किंग है, और ये दो टके का ये बोलेगा BABAR AZAM को मैं मेडन ओवर कर दूंगा, इसकी हिम्मत कैसी हुई बोलने की? पाकिस्तान का जो कानून है वो मर गया। एक फिक्सर जो है एक स्टार के ऊपर जो है बात कर रहा है, कहां गई है तुम्हारी गैरत? बेगैरत लोगों, किधर गई आपकी गैरत? एक दो टके का, एक दो टके का चरसी बोल रहा है मैं BABAR AZAM को मेडन ओवर कर दूंगा, और जब उसको बोला जाता है कि तुम कोचिंग करोगे फीस भी लला, तो वो करने वाला नहीं है, और वो बोल रहा है मुझे उतने पैसे चाहिए जितने मॉर्नी मॉर्कल को देते हैं।
जितना मिकी आर्थर को देते हैं। भाई उन्होंने इज्जत कमाई है, तूने क्या खाक कमाई है इज्जत? ये BABAR AZAM के बारे में बात कर रहा है, वो BABAR AZAM जिसके पिछले 100 मैचेस में साढ़े तीन हजार रन है टी ट्वेंटी के अंदर इंटरनेशनल, और कुल मिला के जो सारी सेंचुरी है उसने 10 की है। दुनिया का नंबर दूसरा बैट्समैन है जिसने 10 सेंचुरियां की कैरियर में, और बात कर रहा है मैं उसको मेडन ओवर कर दूंगा। इतनी नफरत मुझे पैदा हो गई है ना मेरे अंदर इसके खिलाफ, खासकर इसके और आमिर के खिलाफ। वो आमिर जो हर वक्त ये बोलता रहता है कि सारे मैच खुद खेलेंगे तो रैंकिंग में आ जाएंगे, बटलर खेलता है, बटलर भी सारे मैच खेलता है ना, वो थोड़ी ना आधे मैच खेलता है। बटलर के मैच देखो और BABAR AZAM की मैच देख लो। बाकी क्विंटन डी कॉक की बात कर रहा है, उसके मैच देखो, BABAR AZAM के मैच देखो, विराट कोहली के मैच देखो और BABAR AZAM के मैच देख लो यार। बकवास करते रहते हो मुफ्त में। ये सारी की सारी गलती जो है ये पाकिस्तान खुद कर रहा है। पाकिस्तान को चाहिए था कि इन लोगों को अभी तक जेल में ही रखना चाहिए। जितना बैक इन लोगों को किया ना पाकिस्तानी, पाकिस्तान के बोर्ड ने, भाई साहब अगर किसी और को, अगर BABAR AZAM को उतना कर देंगे ना तो मुझे लगता है कि वो दुनिया के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाला है। और ये बात करेंगे BABAR AZAM को मेडन ओवर करेंगे यार, गजब टोपीबाज आदमी है भाई। ये 28 साल की उम्र में जेल चला गया और BABAR AZAM दुनिया का नंबर 1 बैट्समैन है इस टाइम पे और कप्तान है पाकिस्तानी टीम का। ये कोई छोटी बात नहीं है। वर्ल्ड कप खेलने आ रहे हैं इंडिया, आ जाओ, आप लोगों का welcome है इंडिया में। मुझे ना तो उस आसिफ से कोई मतलब है ना बाबर से कोई मतलब है, मुझे सिर्फ CRICKET से मतलब है। और CRICKET के अंदर ऐसे लोग तो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए जो कि मैच फिक्सिंग के अंदर पकड़े गए और उसके बाद अभी बात कर रहे हैं बड़े बड़े प्लेयरों के खिलाफ। थोड़ी सी शर्म बची है तुम लोगों के अंदर, दिमाग खराब करके रखा है यार। बहरहाल मुझे ज्यादा गुस्सा करने की भी जरूरत नहीं है, ये मेरे जज्बात है जो BABAR AZAM के लिए है, पाकिस्तानी टीम के टीम के लिए है, बस इसीलिए मैं थोड़ा सा भड़क गया यहाँ पे। आप लोगों की क्या राय है वो भी आप लोग थोड़ी सी बताइएगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करूंगा कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अच्छी लगी एक लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, जरूर से अपना प्यार भेज देना मेरे लिए। कहां से आप लोग वीडियो देखते हैं। अभी मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को दीजिए इजाजत। फी अमानिल्लाह।